हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक पूरी की रेसिपी। पर ये पूरी ना तो आटे की है और ना ही मैदे की है, और ऐसी गजब की पूरी है कि सुबह बनाएंगे तो शाम को भी आप इसको बहुत आराम से खा पाएंगे, क्योंकि ये एज इट इज़ बिल्कुल नरम ही बनी रहती है और आप इसे लंबे सफ़र पर भी ले जा सकते हैं। तो चलिए देर किस बात की, शुरू करते हैं। सबसे पहले गैस पर चढ़ाएंगे एक भारी तेले की कढ़ाई, आप पैन भी ले सकते हैं, और इसमें डालेंगे हम एक कप पानी। आप ये मेजरमेंट एक कटोरी से भी कर सकते हैं। और जब पानी में उबाल आ जाए तो इसमें डालेंगे आधी चम्मच अजवाइन की। अजवाइन डाइजेशन में अच्छी है तो डालें ज़रूर। साथ में डालेंगे एक चम्मच तेल। कोई भी कुकिंग ऑयल आप यहाँ पर डाल सकते हैं जो आप नॉर्मली घर में यूज़ करते हैं। साथ में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। मैंने यहाँ पर आधा चम्मच नमक लिया है। और थोड़ी सी डालेंगे हम यहाँ पर धनिया पत्ती। धनिया पत्ती डालने से जो नाश्ता है वो दिखेगा भी अच्छा। तो अगर आप धनिया पत्ती ना डालना चाहे तो ना डालें, आप खाली नमक और अजवाइन से भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। अब यहाँ पर हम डालेंगे आधा कप चावल का आटा। जिस मेजरमेंट से हमने एक कप पानी लिया है उसी का आधा हमने यहाँ पर आटा डालना है। तो इस मेजरमेंट का आपको ध्यान रखना है, तो हमारा परफेक्ट डो लगकर तैयार होगा। बस हमें गैस की फ्लेम यहाँ पर तेज़ ही रखनी है। तेज़ फ्लेम पर हमें इस डो को यहाँ पर लगाना है और अच्छे से मिक्स देते हुए इसे गाढ़ा कर लेना है, जैसा आटा लगाने का डो होता है। चावल का आटा वैसे तो इजीली मार्केट से भी मिल जाता है, पर आप घर में चावल को धोकर और उनको पिसवा सकते हैं, तब भी चावल का आटा बनकर तैयार हो जाता है। तो ये देखिए हमारा डो भी यहाँ पर अच्छे से सख्त हो गया है, पर अभी इसमें कहीं कहीं लम्स दिखाई दे रहे हैं, तो इनको भी हम अच्छे से फोड़ लेंगे। और ये देखिए बढ़िया सा आटा लगकर हमारा यहाँ पर तैयार हो गया। गैस की फ्लेम कर देंगे अब हम बंद यहाँ पर, और इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। और ये देखिए स्टीम में ये अच्छे से और भी अच्छे से पक गया है। और ये देखिए मैं इसकी गोली यहाँ पर बनाकर आपको दिखा देती हूँ। देखिए कितनी परफेक्ट गोली बनी है। तो आटा हमारा बिल्कुल तैयार है। तो चलिए इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं हम एक बर्तन में यहाँ पर, और बर्तन में हम इसको थोड़ा सा चिकना कर लेंगे। आप चाहे तो ऐसे ही कर लें या फिर थोड़ा सा तेल का हाथ लगाकर भी कर सकते हैं, क्योंकि चावल का आटा हाथों पर चिपकता है। ऐसा नहीं है कि कोई झंझटबाजी है, बहुत आसानी से ही सारा काम हो जाता है। और ये देखिए स्मूथ सा आटा लगकर हमारा तैयार हो गया, कितना सॉफ्ट है ना। तो चलिए अब इसे बेल लेते हैं। तो आटे में से लेंगे हम पूरी जितना पोर्शन और इसको इस तरीके से पहले गोल कर लेंगे, जैसे हम पूरी या रोटी बनाने के लिए करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से। आप चाहे तो यहाँ पर मैदा या आटे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं इसे बेलने के लिए, पर मुझे यहाँ पर इन दोनों में से किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि आटा हमारा बहुत स्मूथ है। और देखिए ये ऐसे ही बेल पा रही हूँ मैं। तो ये देखिए किनारे थोड़े फटे फटे से हैं, पर कोई दिक्कत नहीं, किनारों का तो काम ही फटना है। तो हम लेंगे किस तरह की कटोरी और इसे कट कर दीजिए, और साइड का जो बचा हुआ आटा है उसे बाकी के आटे में मिक्स करके दोबारा से हम रीयूज़ कर लेंगे। और ये देखिए ये पूरी बनकर हो गई हमारी तैयार। ना ये ज़्यादा मोटी है और ना ही ये ज़्यादा पतली है। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई में तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया था और गर्म तेल में हमने इस पूरी को डाल दिया। और आप देख ही सकते हैं डालते ही पूरी हमारी कितनी अच्छे से फूलने लगी है।
बस इसी तरीके से अलटते पलटते हुए हम इसको फ्राई कर लेंगे। हमें इसका ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। और देखिए कितनी मस्त पूरी बनकर हमारी तैयार है। इसी तरीके से हम यहाँ पर सारी पूरियाँ बनाकर रेडी कर लेंगे और झटपट सेकंडों में बनकर ये तैयार हो जाती है। अगर आपको सफ़र पर जाना है या फिर घर में ही बनाना है तो आप एक बार इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और ये बहुत लाइट वेट होती है और आप देख ही सकते हैं और कितनी फुली फुली है, अंदर से भी ये अच्छे से पकी हुई है। मैं आपको यहाँ पर एक पूरी तोड़कर भी दिखा देती हूँ। और ये देखिए, है ना कितनी सॉफ्ट और कितनी फुली फुली और कितनी लाइट वेट पूरी। आप देख ही सकते हैं अंदर से भी हमारी ये कितने अच्छे से पकी हुई है। तो आज की ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप चैनल पर नए आए हो तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.